हमारे किसान मूंग और उड़द की खेती करें तो उन्हें काफ़ी फ़ायदा मिल सकता है। मूंग और उड़द की खेती करने के लिए हमारे किसान खेतों की तैयारियाँ किस प्रकार करें, कौन सी खाद अपने खेतों में डालें, कौन सी मिट्टी का चुनाव करें, किस तरह से खेतों की तैयारियाँ करें, साथ ही कौन से किस्म का चुनाव करें जिससे कि हमारे किसान को अधिक से अधिक फ़ायदा मिल सके।
झारखंड में ये दोनों फसलें दलहनी फसल के रूप में बरसों से लगाई जाती रही हैं, लेकिन अभी जो इनकी किस्में हैं ये कुछ बेहतर किस्में आई हैं जो कि अच्छी उपज देने की क्षमता रखती है, जिससे कि किसान अपने पोषक संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए सक्षम हैं ये सभी किस्में। तो आज पहले सबसे पहले मैं चर्चा करूंगा कि उड़द के बारे में। उड़द जो है एक खरीफ मौसम में लगने वाली महत्वपूर्ण दलहनी फसलें हैं। इन इस फसल की परिपक्वता अवधि बहुत ही कम होती है, 80 से लेकर 90 दिनों में ये पककर तैयार हो जाती है और इसको बरसात के मौसम में जन सामान्यतः जब जुलाई या अगस्त महीना होता है उस समय लगाते हैं, ताकि इनकी जब पकने की अवधि हो उसमें बारिश का प्रकोप न हो। तो इस स्थिति में हम पौधे को जो ज़मीन में रहते हुए अंकुरन हो जाती हैं बीजों में, उसे हम बचा सकते हैं। तो सब मैं सबसे पहले बात करूंगा कि इनके किस्मों के बारे में। अभी ऐसे किसान तो इन फसलों को बहुत पहले से लगाते रहे हैं, लेकिन वो जो किस्में लगाते हैं उनकी उपज क्षमता बहुत कम होती है और चूँकि ये देहाती किस्में होती हैं, अपने जो आसपास मिलती हैं पुरानी किस्में होती हैं, तो इसमें हम चाहेंगे कि किसान भाइयों, हमने हमारे यहाँ बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में उन्नतशील किस्में उपलब्ध हैं, जिसमें प्रमुख हैं बिरसा उड़द एक, इसके बाद अभी अभी हाल में विकसित की गई है बिरसा उड़द दो, इसके अलावा डब्ल्यू बी एल एक सौ नौ, ये भी बहुत ही प्रचलित किस्में हैं यहाँ झारखंड के किसानों के लिए। तो हम चाहेंगे कि आप इन किस्मों का अपने खेतों में लगाएं। इनकी उपज क्षमता 12 से लेके 15 क्विंटल तक पाई गई है। जैसा कि मैंने पहले बताया, मूंग भी खरीफ फसल में लगने वाली एक मुख्य दलहनी फसल है और यह मुख्यतः हम लोग लगाते हैं प्रोटीन की आवश्यकता को पूर्ण करने के लिए। अपने दाल के रूप में इसको बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं, प्रयोग करते हैं। तो इसमें मूंग की जो कि उन्नत किस्में हैं, सबसे पहले मैं नाम लेना चाहूँगा पूसा विशाल की। ये अपेक्षाकृत थोड़ी पुरानी किस्म है, लेकिन इसकी उपज क्षमता अभी भी झारखंड में काफ़ी बेहतर है। इनकी पौधे की लंबाई लगभग दो फीट तक आती है और इनके दाना जो बनते हैं ये बहुत ही मो, मोटे बनते हैं और बड़े बनते हैं। तो इसमें उपज क्षमता अपने आप में वृद्धि हो जाती है अगर हम इस किस्मों को लगाते हैं। इसके अलावा एक और किस्में हैं कि जो कि झारखंड में बहुत ही प्रचलित है, यह भी उन्नतशील किस्में हैं एस एम एल छः छः आठ। और इसके अलावा एक है अभी दलहन अनुसंधान केंद्र से विकसित किया गया है I P M दो डैश तीन। ये सभी उन्नतशील किस्में हैं और इनकी उपज क्षमता 12 से लेकर 14 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक पाई गई है और परिपक्वता अवधि लगभग 60 से पैंसठ दिन है।